हेलो फ्रेंट्स आपका स्वागत है opti users में आज हम Gloozree के इंतरका oligopoly market को देखेंगे previously हमने monopoly market को cover किया था markets with only few sellers इस market में क्या होते है कुछ ही sellers होते है और buyers क्या होते है many buyers होते है characteristic of oligopoly market क्या होता है few sellers offering similar or identical products जो आपको बेशते हैं तो वह किस market में आजाता है oligopoly market में आ जाते हैं जैसे आपका example है car ठीक है car का example लेने को तो कुछ जैसे महिंद्रा हो गया आपका या फिर आप और भी बहुत सारी cars का example ले सकते हैं तो है तो वह कारी पर क्या है थोड़े थोड़े चीजों में वह क्या different differ कर रही है ठीक है तो इसमें क्या होता है कुछ few sellers ही कुछ गिनें चुने 20 या 25 आपके sellers होंगे और जो buyers होंगे वह many होंगे interdependent firm और firm क्या होता आपका interdependent होता है best of cooperating and acting like a monopolist by producing small quantity of output and charging a price above a marginal cost और इसमें जो आपका होता है एक तरीके से यह monopolist ही कहा जाते है क्योंकि इपने जो price को क्या करते है maintain करते रहते है according to their profit ठीक है margin ज्यादा पाने के लिए आपका क्या करेंगे यह price को change करते रहते है तो जिसमें first thing is that कि इसमें few sellers होंगे जो कि आपका identical product को ही बेचेंगे और एक तरके से interdependent firm होगा मतब एक की price जो होगी डूसरे पर depend करेगी क्योंकि मालिच एक बहुत जादा price rise कर दे रहा है तो दूसरा वाला अगर कम पर बिश रहा है तो कम वाले से लोग ज्यादा खरीदना पसंद करेंगे तो कहीं न कहीं इसमें rivalry पाई जाती है बहुत जादा एक दुसरे से rivalry होती है थोड़े थोड़े चीजों में product को differentiated करके लोग attract करना चाहते हैं तो यह आपका characteristic of oligopoly market हो गया और इसमें आपका जो producer होता है वो मतब आपका small quantity देके क्या करता है charge price जो की अधिक से अधिक price करना चाहता है तो यह आपका हो गया oligopoly market thanks for watching